Hey guys welcome back to my YouTube channel और कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। और गाइस आज का जो मेरा वीडियो है, वो आप सबके लिए होने वाला है खास तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसा face pack जो कि आपके लिए होने वाला है बहुत अमेजिंग क्योंकि विंटर चल रहा है, जिसकी वजह से हमारी जो स्किन है वो डल हो जाती है, हमारा कलर जो है वो डल हो जाता है, धूप की वजह से हमारे फेस पे tanning हो जाती है, कोई शाइनिंग नहीं रहता। अगर हमें pigmentation की प्रॉब्लम है भी तो धूप की वजह से वो बढ़ जाती है, क्योंकि विंटर में अधिकतर लोग धूप में बैठते ही हैं। तो pigmentation बढ़ जाता है, dark spot ज़्यादा हो जाते हैं। मतलब विंटर में बहुत सी प्रॉब्लम है जो हमारे फेस पे दिखाई देने लगती है। तो गाइस आज मैं face pack आपके साथ यूज़ करने वाली हूँ, वो इन सब चीज़ों से आपको छुटकारा दिलाने वाला है। अगर आप इसको यूज़ करोगे तो ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो आप इसको यूज़ कीजिए। तो यूज़ करने से क्या होगा, जितनी भी आपके फेस पर अगर आपका कलर डल हो गया है तो कलर इन्हेंस करेगा, आपके कलर को वाइटनिंग की ओर लेके जाएगा। अगर या आपके फेस पे अगर pigmentation है तो वो भी ख़त्म करेगा, dark spot है वो भी ख़त्म करेगा। यहाँ तक कि अगर आप आपके फेस पे tanning हो गई है तो उसको रिमूव करेगा, डलनेस है उसको ख़त्म कर देगा, आपका फेस ग्लोई करेगा, आपका फेस शाइनिंग करेगा। ये face pack कैसे बनाते हैं तो वो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कि इसको यूज़ कैसे करना है, इसको बनाना कैसे है। ये देखने के लिए आप बने रहिएगा मेरे साथ मेरी वीडियो में एंड तक। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो मैं करती हूँ अपना वीडियो स्टार्ट। तो गाइज़ मुझे पैक बनाने के लिए मैंने अपने गैस के ऊपर अपना तवा रख दिया है। आप कोई भी बर्तन ले सकते हो। गैस का फ्लेम आपको बिल्कुल लो रखना है। और यहाँ पे मुझे लेना है तीन चम्मच हल्दी। और गाइज़ ये हल्दी आप अपने किचन वाली यूज़ कर सकते हो। तो इसमें मैंने तीन चम्मच हल्दी ली है और इसको मुझे भूनना है, यानी कि जो मेरी हल्दी है उसको मुझे ब्लैक हल्दी में कन्वर्ट करना है। थोड़ा भूनने में टाइम लगेगा, आप थोड़ा धीरे धीरे, स्लो गैस है तो थोड़ा धीरे धीरे भुनेगी, पर आपको ये हाई फ्लेम पे नहीं भूननी है क्योंकि हमको हल्दी जलानी नहीं है, भूननी है। जब आप भूनोगे तो पूरी किचन में थोड़ा धुआं धुआं हो जाएगा और हल्दी भूनने के बाद क्या होता है, इसकी गुडनेस बढ़ जाएगी। तो ये face pack हमारी स्किन के लिए बहुत ही अमेजिंग होने वाला है। और हल्दी का जो कलर है आपको बिल्कुल ब्लैक कर लेना है, भूनते रहना है धीरे धीरे जब तक ये ब्लैक ना हो जाए, क्योंकि एकदम हमें जो इसका पैक होगा वो चारकोल जैसा चाहिए। तो इसका ये देखो मेरा धीरे धीरे ब्लैक हो गया है। जब मेरा ब्लैक हो जाएगा तो मैं इसको ठंडा होने के लिए किसी बर्तन में करके रख दूँगी। बस आपको थोड़ा धीरज रखना है, भूनना एकदम स्लो गैस पे है, क्योंकि भुनने के बाद जो इसमें गुडनेस आने वाली है वो आपके कलर को इन्हेंस करेगी, आपकी pigmentation को भी रिमूव करेगी, tanning को भी ख़त्म करेगी, मतलब आपको बहुत फ़ायदा देने वाली है। तो मुझे पैक बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे एक चम्मच मैंने ये kali haldi ले ली है और इसमें मुझे डालना है शहद। आप हाफ चम्मच इसमें शहद डालिएगा।
और दूसरा इसमें मैंने क्या लेना है, शहद के बाद मैं इसमें डालूँगी हाफ़ चम्मच एलोवेरा जेल, क्योंकि एलोवेरा जेल जेल जो है वो आप अपने प्लांट का भी ले सकते हो अगर आपके पास घर का नहीं है तो है तो मतलब आप प्लांट का भी ले सकते हो अगर आपके पास मतलब रेडीमेड नहीं है तो प्लांट का भी चलेगा। अब इन तीनों चीज़ों को आपको मिक्स कर लेना। अगर आपका लगता है पैक थोड़ा टाइट है तो इसमें एलोवेरा जेल आप और बढ़ा सकते हो। और ये गाइस एकदम चारकोल जैसा, जैसे डार्क कॉफ़ी होती है ना, उसके जैसा आपका पैक हो जाएगा। और आपको अपने फेस पे लगा लेना है इसको अच्छे से, तब तक रखना है जब तक ये सूख ना जाए। और गाइस ये हंड्रेड परसेंट आपकी tanning को भी रिमूव करेगा, आपके dark spot को भी कम करेगा, आपका कलर भी इन्हेंस करेगा और आपके फेस पे जितनी भी डलनेस है उसको ख़त्म करेगा। और क्योंकि मैं खुद यूज़ करी हूँ तो मुझे बहुत फ़र्क लगा है। और गाइस मेरे हाथों पे tanning हो गई थी, मैंने इसको अपने हाथों पे भी, जो थोड़ा सा मेरा पैक बच गया था उसको मैंने अपने हाथों पे भी लगाया था। तो आप खुद पे खुद रिजल्ट देखना। अगर आपके कहीं भी tanning हो और अगर ये face pack आपने लगा लिया ना तो आपकी tanning वहाँ से हंड्रेड परसेंट रिमूव होगी। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और ये face pack बहुत अच्छा है। आप इसको जो हल्दी मैंने रोस्ट की थी वो मैंने ज़्यादा की थी क्योंकि मैंने बना के रख ली थी। जब भी मुझे ये face pack लगाना होगा मैं दोबारा हल्दी मुझे भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं उसी में से यूज़ करूँगी। तो आप देखो मेरा फेस पूरा सूख गया था। अब मैं आपको टिश्यू पेपर से हटा के दिखाती हूँ कि कितना अंतर आ जाता है सिर्फ एक बार यूज़ करने में। तो गाइस आप इस face pack को अगर यूज़ नहीं किया तो आप ज़रूर कीजिएगा, आप खुद पे खुद रिजल्ट देखोगे। और अगर आपको रिज़ल्ट मिला तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर एक बार कमेंट करना। और प्लीज़ आप ये वाला face pack एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। और गाइस मैंने अपना फेस वॉश कर लिया था। देखो मेरे फेस पर बहुत अंतर, यहाँ तक कि मेरे हाथों के कलर जो है ना उसमें भी बहुत अंतर आया था। और अब बाद में आपको कोई भी मॉइस्चराइज़र लगा लीजिए, कोई भी मॉइस्चराइज़र आप बाद में लगा लीजिएगा। और गाइज अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे हेल्दी।